टाओ खड़ा होता और हैलyorsun इंट ते हाथ से स्टोन चूट जाता और वहां प्लेट में चला जाता है वहीं टाओ के पेरिंट्स भी इंट रहे थे और टाओ और हैलोटिका भी ढूँणने लगती है पर फिर वह इंट करबोनी्स के पास पहुंच जाता और कूडे के डब्बे में जाकर गिरती है उसके हाथ से वो स्टोन भी गिर जाता और इस बर टाओ उसे उठा लेता है और वापस सब कुछ ठीक हो जाने के विसमांगता है जिससे सब फाइट करना बंद कर देते हैं और कूल वापस इंसान बन गया था और टाओ के पैरेंट्स भी अलग हो जाते हैं सब कुछ सही हो जाने के बाद टाओ बाहर जाता है और उस स्टोन को पूरी जान से बाहर फेक देता है जिससे वापस उसे कोई ढून ना पाए अगली मौनिंग हम देखते हैं कि अस्टेसी उस स्टोन को वापस ढून लेती है टाओ उस स्टोन को हामेशा के लिए खत्म करने जाने लगता है पर तभी हैल बैटी का